नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल aloksvlog पर। दोस्तों, गर्मियां शुरू हो गई हैं और गर्मियों में हरियाली देखना आंखों को एक अजीब सा सुकून देती है। ऐसे में जो है, अगर हमारे गार्डेन के अंदर फूलों वाले पौधे ना भी हों तो कुछ ऐसे indoor plants जिनके अंदर खूबसूरत पत्ते होते हैं, हरे भरे पत्ते होते हैं, उनको देखने से आंखों को काफ़ी ज़्यादा सुकून मिलता है। साथ ही साथ ये प्लांट जो हैं घर के अंदर एज अ एयर प्योरीफायर रहकर जो है हमारे घर की हवा को भी शुद्ध करते हैं। आज की ऐसी इस वीडियो के अंदर हम ऐसे ही कुछ प्लांट्स के नेम मैं आप लोगों से इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ, जिनको ज़रूर लाकर हमें आप लोगों को, मतलब मैंने तो रखा ही है, आप लोग भी जो है इनको नर्सरी से ले आइए और इनको अपने गार्डेन के अंदर जगह ज़रूर दीजिए। चलिए बिना देरी किए हुए चलते हैं अपने टॉपिक पर। और सबसे पहला जो मेरी ये रो जो आपको दिख रही है, इसके अंदर मैंने सारा कोलियस रखा हुआ है। कोलियस की अलग-अलग वैरायटीज हैं ये। यहाँ पर मैंने काफ़ी सारी नीचे इनकी कटिंग्स भी जो है लगाकर इनका, इनकी जो दूसरी लॉट है वो भी तैयार करना शुरू कर दिया है। तो कोलियस जो है one of the best option है गर्मियों में जो है, अगर आप अपने गार्डेन के अंदर अच्छी greenery और greenery के साथ साथ जो है कलरफुल कॉम्बिनेशन देखना चाहते हैं तो कोलियस से अच्छा ऑप्शन और कुछ हो ही नहीं सकता। दूसरा पौधा जो कि एक एवरग्रीन प्लांट माना जाता है और इसकी वैरायटीज की भी भरमार होती हैं, क्रोटॉन का। ये इनकी ग्रोथ का टाइम है और बहुत अच्छे से इस टाइम पर जो है क्रोटॉन के पौधे हमारे गार्डेन के अंदर ग्रोथ कर रहे होते हैं। तो ये यहाँ पर आपका जो है आपके सामने ये मेरा गोल्डन डस्ट है और यहाँ पर ये क्रोटॉन की कुछ अलग वैरायटीज हैं। और यहाँ पर ये जो पौधा रखा हुआ है ये भी क्रोटॉन की वैरायटी है जिसे मैंने कटिंग से तैयार किया है। और देखिए ये दोनों कितनी बढ़िया ग्रोथ कर रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत पत्ते हैं इनके। देखिए पत्तों की डिज़ाइन और उसके ऊपर जो येलो कलर का मार्क अब आ रहा है इनके पत्तों के ऊपर, वो इनको काफ़ी ज़्यादा आकर्षक और खूबसूरत बना रहा है। तो क्रोटॉन दूसरा बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। इसके बाद अगला पौधा जो greenery के लिए जो है बहुत ही ज़्यादा जो है सुटेबल है, ये है फाइकस का। फाइकस की अलग-अलग वैरायटीज आती हैं। इसकी मेरे पास एक वैरायटी ये जो है, ये इसके पत्ते जो हैं इस तरीके से हैं। इसको देखिए पता नहीं कौन सा फाइकस बोला जाता है। और ये यहाँ पर जो आपके पास फाइकस है ये गोल्डन फाइकस हैं और साथ ही साथ जो है इनका वेरीगेटेड पत्तों वाला भी आता है, फाइकस पांडा भी आता है। तो फाइकस की अलग-अलग वैरायटीज, ये ट्रायंगुलर लीफ फाइकस है, इसके पत्ते जो हैं वो ट्रायंगुलर शेप में हैं। तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। अभी तो मेरे ये प्लांट जो है नए हैं काफ़ी, मतलब अगर पुराने होते तो ग्रोथ जब ये अच्छे से ले लेते हैं तो वो greenery ऐड करते हैं कि आपसे एक बार देखते ही बनता है। तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है ये। अगला पौधा जो greenery के लिए ही जाना जाता है, क्योंकि इसके पत्तों में आप देख रहे होंगे किसी भी तरीके का वेरिएशन नहीं है, लेकिन इसके ग्रीन कलर के पत्ते जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा आंखों को सुकून देने वाले हैं। तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। ये आपके सामने जो प्लांट रखा हुआ है ये है आपका पेप्रोमिया का। पेप्रोमिया बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, इसको इस टाइम पर जो है लाकर हमें अपने गार्डेन के अंदर ज़रूर ऐड कर लेना चाहिए। अगला प्लांट जो आप लोगों के सामने है ये है जेड प्लांट। जेड प्लांट की पत्तियाँ जो हैं ये सकुलेंट वैरायटी का चूँकि होता है और पत्ते इसके प्योर ग्रीन होते हैं और ये एक झाड़ी का शेप जब लेता है तो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इस टाइम पर इसको भी हमें अपने गार्डेन के अंदर जगह ज़रूर देना चाहिए और greenery के लिए तो ये खासकर जाना ही जाता है। अगला पौधा है डेफनबाकिया का। डेफनबाकिया भी जो है ये अपने खूबसूरत पत्तों की वजह से जाना जाता है। देखिए पत्ते इसके कितने बड़े साइज के हैं, ग्रीन के साथ वाइट का कॉम्बिनेशन है और एक इसकी ये वैरायटी भी है, ये भी देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगती है। अगला पौधा जो है ये क्रिस्टीना का है। क्रिस्टीना के भी पत्ते, इसको सनसेजिया के नाम से भी जाना जाता है। इसके पत्ते काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत होते हैं। जो नए पत्ते आते हैं वो ऑरेंज कलर के होते हैं और पुराने पत्ते ग्रीन कलर के। वो खूबसूरत कॉम्बिनेशन ये दोनों मिलकर बनाते हैं कि एक बार जो है देखने पर इनको देखते ही बनता है। अगला पौधा जो है आपका ये है सेफलेरा का। सेफलेरा का मेरे पास एक पौधा और है, वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। काफ़ी अच्छा है ये, देखिए ये वाला। तो इसके पत्ते थोड़े बड़े साइज़ में हैं और उधर जाकर ये काफ़ी ज़्यादा बुशी भी हो गया है। तो इस टाइम पर ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। अगर इसको आप अपने गार्डेन के अंदर ऐड करते हैं तो ये कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है। अगला पौधा जो है यह है एल्पिनिया का। एल्पिनिया तो वैसे जो है इसके बैरिगेटेड पत्तों के लिए ही खासकर जाना जाता है, लेकिन अभी चूँकि गर्मियाँ जस्ट स्टार्ट हुई हैं और पूरे विंटर भर ये डोरमेंसी के अंदर रहे हैं, तो इस वजह से जो है अभी इनके पत्तों में वो खास वेरिएशन जो है वो जन नज़र नहीं आ रहा है। लेकिन जैसे जैसे समय बीतेगा, गर्मियाँ बढ़ती जाएंगी, इनके पत्तों पे वाइट कलर का वेरिएशन बढ़ेगा और ये काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगेंगे। इसी कड़ी में जो अगला पौधा है ये है मैरेंटा का। मैरेंटा जो है आप लोगों ने कैना लिली देखी होगी। कैना लिली से इसके पत्ते मिलते जुलते हैं, लेकिन इसके पत्तों में भी देखिए वाइट कलर का वेरिएशन होता है। ये भी देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगता है। इसके अलावा अगला पौधा जो है ये है आपका जो है सिंगोनियम का। सिंगोनियम की अलग अलग वैरायटीज होती हैं। मैंने तो अभी इनको जो है सारे को रिपोर्ट किया है, तो कुछ तो स्टॉक से बाहर ही नहीं आए हैं। बाकी यहाँ पर एक आप देख सकते हैं ये नॉर्मल एरोहेड वैरायटी है। ये मेरी जो है ये ग्रीन और पिंक का कॉम्बिनेशन निकल कर इसके पत्तों के अंदर आता है। अभी तो ये धीरे धीरे करके खुद को समझ लीजिए ठीक कर रहे हैं। और ये देखिए ये थोड़ा अलग है और मैंने पिंक सिंगोनियम भी रखा है। अभी मैं आगे ले चलूँगा आपको गार्डेन के अंदर तो वहाँ पर शो कर दूँगा। इसके बाद greenery के लिए अगर देखा जाए, ये मेरा पॉट गिर गया था इसके ऊपर जो है मनी प्लांट का, तो ये मेरा बोट लिली का जो प्लांट है ये टूट गया था। बाकी बोट लिली में भी कई सारी वैरायटीज आती हैं। ये ट्राई, ट्राई कलर है, ये जो है डबल शेडेड है। और यहाँ पर ये जो रखा हुआ है ये है आपका पेंडानस का प्लांट।
और ये ड्रेसिना की अलग अलग वैरायटीज़ हैं और ड्रेसिना में ये जो दो पौधे आते हैं सॉन्ग ऑफ इंडिया के, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे ऑप्शन हैं। अगर आप अपने गार्डेन के अंदर एज अ greenery कुछ ऐड करना चाहते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे होने वाले हैं। अच्छा, लैंडस्केप वगैरह अगर आप बनाना चाहते हैं तो उसके लिए जो है पर्पल हार्ट आपके सामने बहुत अच्छा ऑप्शन बन के आता है। इसके बाद जो अगला पौधा है ये है फाइलोडेंड्रॉन का। फाइलोडेंड्रॉन की इसके अलावा मेरे पास एक वैरायटी ये है, इसके बाद फाइलोडेंड्रॉन बर्किन भी है। तो ये मैं दिखा रहा था आप लोगों को, ये आपके ड्रेसिना फैमिली के अदर पौधे हैं। ड्रेसिना विक्टोरिया है यहाँ पर ये, तो ये काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगते हैं। तो इस टाइम पर ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन बन के आते हैं। बाकी फाइलोडेंड्रॉन भी जो है वो भी बहुत ही खूबसूरत ऑप्शन है। अगला पौधा जो मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ, आप उसको देखने के बाद उसके फ़ैन हो जाएंगे। ये है आपका जो है पोल्का डॉट। पोल्का डॉट बहुत सस्ते में मिल जाते हैं और देखिए कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। इसके पत्ते जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगते हैं। और एक बार अगर आप इनको नर्सरी से लेके आएंगे तो फिर कटिंग से आप इनसे नए नए पौधे जो हैं वो तैयार करते रह सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है, इसको भी आप जो है इस गर्मी के अंदर जो है नर्सरी से जाकर ला सकते हैं। तो ये है मेरे गार्डेन का ये वाला एरिया। और अब लेकर चलता हूँ मैं आप लोगों को दूसरे एरिया के अंदर जहाँ और भी सारे प्लांट रखे हैं उनको भी दिखाता हूँ। इसके बाद अगर देखा जाए तो गर्मियों में अगर greenery की बात करी जा रही है तो मनी प्लांट को हम कैसे भूल सकते हैं। मनी प्लांट की अलग अलग वैरायटीज आती हैं। ये तो मेरी जो है सबसे खूबसूरत वैरायटी जो है मुझे अपने गार्डेन के अंदर यही लगती है। ये नियॉन पोथोज है और उसके बाद मेरे पास ये एनजॉय पोथोज है, ये भी काफ़ी ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगता है। इसके पत्ते वेरीगेटेड होते हैं और ये नॉर्मल गोल्डन वाली वैरायटी है। उसके बाद देखा जाए तो आपका चाइना पाम और पाम की सारी वैरायटीज़, मेरे पास चाइना पाम का एक प्लांट यहाँ पर रखा हुआ है। इन सबको मैंने रूट प्रून करके लगाकर आप लोगों को दिखाया था। और यहाँ पर ये फिडल लीफ फिज है और साथ में ये snake plant. Fiddle leaf fizz थोड़ा महंगा आता है, वरना मैं आप लोगों को ज़रूर सजेस्ट करता कि आप लोग फिडल लीफ फिज को भी लाकर लगाइए। थोड़ा कॉस्टली प्लांट है और जैसे जैसे व्हाट्सएप फेसबुक पे इसको ज़्यादा दिखाया गया तो इसका इसकी कॉस्ट जो है वो धीरे धीरे करके बढ़ती ही चली गई। अगला पौधा जो greenery के लिए जाना जाता है ये है आपका जेजेट प्लांट या जीजी प्लांट। इसके पत्ते जो हैं ओवल शेप के होते हैं और काफ़ी ज़्यादा ग्रीन होते हैं। अलग वैरायटी भी इनकी मिल जाएगी। ये है फेलोडेंड्रॉन की दूसरी वाली वैरायटी बर्किन, और ये यहाँ पर इस तरीके से मैंने कुछ प्लांट यहाँ रखे हुए हैं। ये मेरा पूरा जो है एग्लोनिमा का सेक्शन है। यहाँ पर मैंने ज़्यादातर प्लांट एग्लोनिमा के रखे हुए हैं। ये एग्लोनिमा की अलग अलग वैरायटी है सारी। ये एग्लोनिमा सिल्वर डस्ट है, ये पिंक है और ये बटरफ्लाई। उसके बाद ये आपका लिपस्टिक एग्लोनिमा, यहाँ पर ये एक एग्लोनिमा की वैरायटी है और नीचे भी जितने हैं ये सारे एग्लोनिमा की अलग अलग वैरायटीज यहाँ पर सारी जो हैं वो रखी हुई हैं। तो धीरे धीरे करके अभी आ, मेरे गार्डेन के अंदर काफ़ी ज़्यादा इनका ग्लो जो है आप लोगों को आगे चलकर नज़र आने वाला है। इसके बाद अगर greenery की हम बात कर रहे हैं तो फंस को कैसे भूल सकते हैं। फंस इस टाइम पर देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और ये आपका बिगोनिया का प्लांट है, ये इसके अंदर देखिए अब फ्लावर आ रहे हैं। ये समर बिगोनिया है, परमानेंट रह, रहता है। और ये मेरे यहाँ पर सारे पाम रखे हुए हैं और पाम की जो वैरायटीज़ हैं इसमें ये रैफिस पाम है, ये फेस्टल पाम है, फॉक्सटेल पाम है और ये आपका जो है, देखिए मैं ऐसे बताते बताते नाम भूल जाता हूँ। तो पाम की भी अलग अलग वैरायटीज़ जो है वो हम लोग लाकर लगा सकते हैं इस टाइम पर। यहाँ पर ये एरिका पाम है, एरिका पाम के साथ phoenix palm, sorry phoenix palm के दो प्लांट मैंने लिए थे, तो एक मैंने इधर रखा हुआ है और एक मैंने इधर। ये मेरा एंट्रेंस है और इसके पास ही मैंने रखा हुआ है। और ये आपकी मैंने एक मतलब एरिका पाम को एक सेपरेट करके लगाया था वो है। तो ये है उतने प्लांट, मतलब फन की भी मैं कुछ वैरायटी आप लोगों को और दिखा देता हूँ। ये फन की एक वैरायटी है, अब न्यू ग्रोथ कर रही है धीरे धीरे करके और अच्छी लगेगी। ये बर्ड नेक्स्ट फन है, ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है देखने में। तो ये इतने सारे प्लांट हैं जिनको गर्मियों में लाकर आप लोग लगा सकते हैं और खूबसूरत greenery अपने गार्डेन के अंदर ऐड कर सकते हैं। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.